नमस्कार दोस्तों। दोस्तों डॉक्टर बोहरा के स्पेसिफिक clinical tips series का ये दूसरा पार्ट है। इसके पहले हमने पहला पार्ट बनाया था जिसे आप लोगों का बहुत अच्छा रिस्पांस मिला और आप ही लोगों की डिमांड पर हम ये दूसरा पार्ट बना रहे हैं। डॉक्टर बोहरा दिल्ली के एक बहुत ही प्रसिद्ध होम्योपैथिक डॉक्टर थे और वो कोई विशेष स्थिति के लिए विशेष होम्योपैथिक मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते थे, सिंगल मेडिसिन। तो दोस्तों डॉक्टर बोहरा ने इसको लेकर एक बुक लिखी थी, डॉक्टर बोहरा होम्योपैथिक सरल इलाज नाम से ये बुक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो मेन पेज पर तो चूंकि मैंने कवर चढ़ा रखा है और ये स्टेपलर वगैरह लगी है तो मैं नहीं बता पाऊंगा। तो ये अंदर का पेज है, होम्योपैथिक सरल चिकित्सा नाम की ये बुक है और इसी बुक में से ये अगले दस टिप्स जो है इस video में मैं आपको बता रहा हूँ। आज के जो दस टिप्स है दोस्तों, ये लोगों की छोटी छोटी आदतों के ऊपर है और ऐसी बीमारियों के लिए है जिससे आप लोग परेशान होते हैं, रिश्तेदार परेशान होते हैं, बहुत सारे मरीज परेशान होते हैं, किंतु उसका हल उन्हें नहीं मिलता। तो दोस्तों आज का जो पहला टिप्स है वो है उन लोगों के लिए जिन्हें एक बहुत गंदी आदत होती है अपने शरीर के किसी ना किसी भाग को चबाने की। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो अपने नाखूनों को बार बार चबाते रहते हैं, या ऐसे लोग आपको मिलेंगे जो लगातार अपने होठों को चबाते रहते हैं, इस प्रकार की वो एक्टिविटीज करते रहते हैं। आप देखेंगे तो वो चबा चबा कर अपने होठों के जो ऊपरी परत है उसे छील लेंगे, या चबा चबा कर नाखून जो है आसपास का मांस छील लेंगे, बहुत दर्द होगा। इसके बाद भी वो ये आदत को करने को मजबूर होते हैं। ऐसे मरीजों को डॉक्टर साहब जो है आरम ट्रीफाइलम नामक दवा की दोस्तों एक डोज डेली सात दिन देने की सलाह देते थे। तो डेली आरम ट्रीफाइलम 200 पोटेंसी की दवा की आप जब एक डोज सात दिन तक देंगे, देने के बाद आपको छोड़ देना है और कुछ दिनों तक ऑब्जर्व करना है। अंदर से ही व्यक्ति को ये सारी चीजें करने की जो अंदर से इच्छा हो रही थी वो खत्म हो जाएगी, नॉर्मल व्यक्ति की तरह उसका स्वभाव हो जाता है, ऐसा डॉक्टर साहब का कहना था। दोस्तों दूसरे टिप्स की बात करें तो आप लोग देखेंगे कि कई बार ऐसे मरीज आते हैं जो ये शिकायत करते हैं कि हम चलते हैं तो बांह जो है हमारे धड़ से टकराती है, जिसके कारण बीच की जो चमड़ी है वहां पर रेसेस पड़ गए हैं, या चलते समय दोनों पांव जो है वो आपस में जांघें टकराती है एक दूसरे से और वहां पर रेसेस पड़ गए, रेडनेस आ गई है, लालपन आ गया है, वहां की जगह सूज गई है, छिल गई है और वहां पर बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है। इस कंडीशन के लिए वहां पर दोस्तों डॉक्टर साहब अमोनियम म्यूर 200 पोटेंसी सुबह शाम डेली पांच से सात दिन लेने की सलाह देते थे। तो यदि बार बार जो है चमड़ी आपस में रगड़ने से वहां पर घाव बन जाए, अल्सर्स हो जाए, रेडनेस आ जाए, रेसेस पड़ जाए, अमोनियम म्यूर 200 सुबह शाम आप जो है डेली सात दिनों तक देंगे। दोस्तों आज की जो तीसरी टिप्स है वो है गायनेकोमेस्टिया के पेशेंट के लिए। गायनेकोमेस्टिया में क्या होता है कि जो लड़के होते हैं उनके हार्मोन गड़बड़ होने के कारण लड़कियों की तरह जो है चेस्ट हो जाता है, कुछ बाहर निकला सा दिखता है जो शर्मिंदगी का कारण बनता है। ऐसे मरीजों को डॉक्टर साहब थायराइडिनम वन एम डेली तीन दिन तक लगातार देने की सलाह देते थे और उसे हर पंद्रह दिन में फिर रिपीट करने को कहते थे। मतलब आप लगातार तीन दिन तक थायराइडिनम वन एम देंगे दिन में एक बार।
तीन दिन देके बंद कर देंगे, फिर इसके बाद पंद्रह दिन बाद फिर देंगे। इसको करके ऑब्जर्व करते रहते थे और जब लगता था कि यहाँ हार्मोन संतुलन हो गया है और फिर से जो है लड़का नॉर्मल तरह से दिखने लगा है तो ये डोज बंद कर देते थे। आज की जो चौथी टिप्स है दोस्तों, वो है ड्राई एक्जिमा, सूखे एक्जिमा के लिए। ऐसा सूखा एक्जिमा जिसमें बहुत ज्यादा खुजली चलती थी और वहां की चमड़ी बिल्कुल काले कलर की हो जाती थी, तो ऐसे विशेष टाइप के एक्जिमा में डॉक्टर साहब काली आर्स 200 पोटेंसी में डेली एक डोज देने की सलाह देते थे पांच से सात दिन। पांच से सात दिन जैसे ही आपको लक्षणों में फायदा नजर आना शुरू हो जाता है तो वहां पर मेडिसिन टोटली स्टॉप कर देते थे डॉक्टर साहब। तो बहुत ज्यादा खुजली चलती हो, ड्राई एक्जिमा और चमड़ी का कलर काला हो गया, वहां पर काली आर्स 200 डेली एक डोज पांच से सात दिनों के लिए देंगे। पांचवा टिप्स है दोस्तों ऐसे लोगों के लिए जो खाना खाते ही टॉयलेट टॉयलेट की तरफ भागते हैं, मतलब वो खाना खाते हैं और उन्हें लेटरिन आ जाती है। कई लोग तो ऐसा होता है खाना खाते ही भागते हैं और कई लोग खाना खाते खाते ही बीच में खाना छोड़कर लेटरिन की तरफ भागते हैं। तो ऐसे मरीजों को अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी सुबह शाम डेली पांच से सात दिनों तक देने की सलाह देते थे। हालांकि ये डॉक्टर साहब की टिप्स है और एक बहुत ही कॉमन सी मेडिसिन है homeopathy में, अर्जेंटम नाइट्रिकम इसके लिए जनरली भी यूज की जाती है। दोस्तों छठवां टिप्स भी आप सभी लोगों के लिए बहुत काम की, सांस में दुर्गंध के लिए ये टिप्स है। ऐसे लोग आपको मिलेंगे जिनकी सांसों में दुर्गंध आती है परंतु दुर्गंध का कोई कारण नहीं मिलता, मतलब उनके दांत सही सलामत है, उनके मसूड़े सही सलामत है, उन्हें मुंह की कोई भी बीमारी नहीं है। साथ ही साथ बदबू का एक कारण होता है पेट की खराबी, कब्ज बना रहना, उन्हें कब्ज भी नहीं है, उनका पेट भी पूरी तरह से ठीक है। इन सब के बावजूद भी यदि किसी व्यक्ति के मुंह से बदबू आती है तो वहां पर एक फिक्स मेडिसिन है आरम मेटेलिकम वन एम पोटेंसी में डेली एक बार देना है पांच दिनों तक और ऑब्जर्व करना है इसके इफेक्ट को। आरम मेट वन एम पोटेंसी में डेली एक बार पांच दिनों तक। दोस्तों ऐसे भी लोग आपको मिलेंगे जिन्हें बार बार छाले होते हैं, वहां पर भी होम्योपैथिक डॉक्टर मर्कसाल, वोरेक्स या दूसरी काली म्यूर वगैरह मेडिसिन जो है प्रिस्क्राइब कर देते हैं, परंतु यदि व्यक्ति को इन सब के बाद कोई रिलीफ नहीं मिलता, इसके अलावा पेट की कोई दिक्कत हो ना हो, वहां पर आप ये सब मेडिसिन देने के बाद चेलिडोनियम यूज करके देखिए। डॉक्टर साहब कहते हैं ऐसी कंडीशन में चेलिडोनियम थर्टी पोटेंसी में सुबह दोपहर रात दिन में तीन बार सात दिनों तक दीजिए, छाले या बार बार होने वाले छाले भी ठीक हो जाएंगे। और आज की दोस्तों आठवीं जो टिप्स है वो बहुत ही हटके है, ऐसे लोगों के लिए जिन्हें मच्छर बार बार काटते हैं। ये आपने एक अंतर महसूस किया होगा, एक ही कमरे में दो लोग बैठे हैं, एक व्यक्ति को मच्छर नहीं काट रहा, दूसरे व्यक्ति को बार बार मच्छर काट रहा है। तो ये कंडीशन के लिए आपको कोई दवाई नहीं मिलेगी, परंतु डॉक्टर साहब ने इसके लिए भी एक मेडिसिन बना बताई है और अपने मरीजों को देते भी थे। तो यदि ऐसी कंडीशन जहां पर मच्छर आपको बार बार काटे और आपको लगे कि स्पेसिफिक इस कमरे में मुझे ही क्यों काट रहे हैं और लोगों को इतना नहीं काटते, मुझे ही काटते हैं, इस प्रकार की यदि टेंडेंसी आपके शरीर की भी हो तो बर्बेरिस वल्गेरिस 200 पोटेंसी में सुबह शाम पांच दिनों तक लेना है।
बर्बेरिस वल्गेरिस 200 पोटेंसी में सुबह शाम पांच दिनों तक लीजिए, आप देखेंगे कि वही मच्छर अब आपको पहले जैसे नहीं काटेंगे। ये क्या चेंज होगा ये तो प्रभु जाने, परंतु ये डॉक्टर साहब के अनुभव है दोस्तों, डॉक्टर बोहरा जी के। दोस्तों आज की नौवीं टिप्स है ऐसे लोगों के लिए जिन्हें लाल सफेद बहुत बारीक बारीक फुंसियां होती है और इन फुंसियों में असहनीय दर्द होता है, बहुत ज्यादा दर्द होता है, छूते छूते भी नहीं बनता, जरा सा छूने पर भी बहुत दर्द करती है, चाहे ये चेहरे पर हो चाहे पीठ पर हो, किसी भी जगह पर हो, लाल सफेद छोटी छोटी फुंसियां और उनमें होने वाले असहनीय दर्द के लिए आर्निका थर्टी सुबह दोपहर रात दिन में तीन बार तीन से पांच दिनों तक लगातार दी जाती है। केवल इतने मात्रा में फुंसियां पूरी तरह से ठीक हो जाती है। और आज का दसवां दोस्तों जो टिप्स है वो है ocd बीमारी से पीड़ित लोगों के लिए, जिसे कहा जाता है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जिसमें व्यक्ति किसी चीज को बार बार करने के लिए बाध्य हो जाता है। हालांकि आपको मैं स्पष्ट बता दूं कि ocd के बहुत एग्जाम्पल हम ले सकते हैं। किसी को पैसे बार बार गिनने की आदत होती है, किसी को ताले चेक करने की बार बार आदत होती है, एक बार चेक किया फिर से चेक कर रहा है, तो किसी व्यक्ति को अलग अलग तरह का ocd जो है लक्षणों के रूप में नजर आता है। ये जो पर्टिकुलर ocd है ये उन लोगों के लिए मैं यहाँ पर बता रहा हूं जिन्हें बार बार हाथ धोने की बीमारी है। मतलब यदि कोई व्यक्ति किसी काम से निकल के आया है, हाथ धो रहा है अलग बात है, वॉशरूम से आया हो हाथ धो रहा हो अलग बात है, पर आप ऐसे लोग अपने आसपास देखेंगे जो कुछ भी काम नहीं कर रहा है फिर भी थोड़ी थोड़ी देर में उन्हें हाथ धोने की बुरी आदत लगी रहती है। तो ये ocd का एक प्रकार है और ऐसे पर्टिकुलर केसेस में जहां पर हाथ धोने की आदत हो, बार बार हाथ धोने की, वहां पर डॉक्टर साहब कहते हैं कि सिफिलिनम वन एम पोटेंसी में हफ्ते में एक बार देना है। तीन चार हफ्ते में व्यक्ति के अंदर से ही ये टेंडेंसी खत्म हो जाएगी कि वो बार बार अपना हाथ धोता रहे। ध्यान रखें, सिफिलिनम वन एम बार बार हाथ धोने वाले ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर में प्रयोग कीजिए, बहुत अच्छे आपको रिस्पांस मिलेंगे। मैं इन सभी को अपने क्लिनिक में प्रयोग करता रहा हूं और मुझे बहुत अच्छे अच्छे इसके रिजल्ट मिले हैं। पिछली बार की तरह दोस्तों इस वीडियो को भी अपना प्यार जरूर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। आगे भी इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़िएगा। नमस्कार।